अगर दोस्तों आपका YouTube चैनल किसी भी कैटेगरीज का है और reused content के तहत आपका YouTube चैनल रिजेक्ट हो गया है तो आपको टेंशन नहीं लेने का, आपका YouTube चैनल इजीली Monetize हो जाएगा। YouTube की तरफ से दो ऐसे अपडेट आए हैं जिसे आप सुन के खुश हो जाओगे और सोचोगे कि भाई ऐसा कौन सा अपडेट है, हमारा YouTube चैनल जल्दी से जल्दी Monetize हो जाएगा। तो इस वीडियो को आपको सही से और अच्छे से समझना है, स्टेप बाय स्टेप मैंने क्लियर करा है। वैसे भी आपको बता दूं कि reused content एक ऐसी प्रॉब्लम, एक ऐसी बीमारी है जो काफी सारे क्रिएटर्स को परेशान करती है। उनको यही नहीं पता रहता कि हमने रीयूज कौन सा कंटेंट डाल दिया है और reused content अगर आ जाता है तो उसको हटाते कैसे है, उसको सही कैसे करते हैं, ये भी इस वीडियो में आपको बताऊंगा। और अगर आप reused content के तहत चैनल रिजेक्ट हो गया है तो आप अपने YouTube चैनल पे क्या चेंज करने चाहिए जिससे कि आपका YouTube चैनल Monetize हो जाएगा, इस वीडियो में आपको यही सिखाने वाला हूं। बट उससे पहले एक ही बात बोलना चाहूंगा, अगर वीडियो को आपने लाइक नहीं किया लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो भी कर देना, क्योंकि आपको पता है कि वीडियो क्वालिटी के साथ विश्वास भी देते हैं। दोस्तों हमारे पास व्हाट्सएप पे एक मैसेज आया था, उन्होंने बताया कि मेरा YouTube चैनल डीमोनेटाइज हो गया है reused content के तहत, इसरार भाई मुझे क्या करना चाहिए, आप मेरी हेल्प करो। तो मैंने सोचा भाई इनके YouTube चैनल को हम रिव्यू करते हैं और इनकी प्रॉब्लम हम निकालते हैं। देखो मैं यहां से आपको उस प्रॉब्लम के बारे में बता सकता हूं, बट आपको खुद ही अपने YouTube चैनल पर काम करना पड़ेगा। अगर आप सही से मेरी बातों को समझ जाएंगे और अपने चैनल पे इंप्लीमेंट करोगे तो डेफिनेटली आपकी ये प्रॉब्लम दूर हो जाएगी। तो मैं लेके चलता हूं आपको Laptop की स्क्रीन पे। अगर आप देखने की कोशिश करोगे यहां पे ये चैनल का नाम है द डिबेट ऑफिशियल। इस YouTube चैनल पे निन्यानवे वीडियोस है और यहाँ पे सात हजार सब्सक्राइबर होने वाले हैं। ये YouTube चैनल एक ऐसे प्रॉब्लम में फंस गया है जो कि Monetize नहीं हो रहा है और चैनल डीमोनेटाइज हो गया है। अब इसमें क्या प्रॉब्लम है और इसको हम सोल्व कैसे करेंगे? सबसे जरूरी बात होती है कि चैनल पे दिक्कत क्या है, प्रॉब्लम क्या है, उसी को फाइंड करना होता है। तो इस चैनल पे हम सबसे पहले प्रॉब्लम को देखेंगे, उसके बाद हम सॉल्यूशन की तरफ जाएंगे। तो प्रॉब्लम एक्चुअली में ये है, अगर आप ध्यान से देखने की कोशिश करोगे, मैं नीचे की तरफ आपको लेके चलता हूं। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा भाई सारे के सारे जो वीडियोज है, कोई आज तक से लिया है, कोई एबीपी न्यूज से लिया है, कोई कहीं से लिया, कहीं से लिया है, तो इस तरह के चैनल और भी चैनल Monetize हो गए हैं, तो ये Monetize नहीं क्यों नहीं हुआ है? तो मैं आपको बता दूं कि ये Monetize बिल्कुल नहीं होगा और तब तक नहीं होगा जब तक ये चेंजेस नहीं करेंगे। एक्चुअली में हो क्या रहा है, अगर मैं पॉपुलर वीडियोस देखता हूं तो यहां पे आप देख सकते हो चार हफ्ते पहले वीडियोस अपलोड की थी और सात लाख से भी ज्यादा व्यूज है। दो महीने पहले वीडियोस अपलोड की थी, सत्ताईस वीडियोस है। अगर इनकी लेटेस्ट वीडियो देखते हैं तो यहां पे भी इसी तरह की वीडियोस है। पर प्रॉब्लम एक्चुअली में ये है कि अगर मैं इनकी वीडियोस को ओपन करता हूं, अगर इनकी वीडियोस को देखने की कोशिश करोगे तो इनकी कोई भी कमेंट्री नहीं है और नहीं इनकी वीडियो में कुछ एडिटिंग है और नहीं कुछ इन्होंने इफेक्ट डाला। कहने का मतलब है इन्होंने सिर्फ कॉपी किया और पेस्ट कर दिया, यानी कि आज तक से वीडियो उठाई और अपने YouTube चैनल पे अपलोड कर दी। और YouTube की Monetization पॉलिसीज ये कहती है आपकी जो भी पॉपुलर वीडियोस है वो उसको हम रिव्यू करते हैं, उसमें हम चेक करते हैं कि ये वीडियो का ट्रैफिक सोर्स कौन सा है, वो उस टाइम कहां से है, व्यूज कहां से आया, ये सारी चीजें चेक करते हैं। इस वजह से इस YouTube चैनल पे प्रॉब्लम आई है। और बात करते हैं अब लेटेस्ट वीडियो की। अगर इनकी लेटेस्ट वीडियो में जाते हैं और इसको मैं ओपन करता हूं तो यहां पे मैं देखने की कोशिश करूंगा, इन पे भी जो भी मैं वीडियोस में आपको दिखा रहा हूं कोई भी वीडियो ऐसी नहीं है जो इन्होंने खुद में कमेंट्री करी है, खुद से कमेंट्री करी है, सिर्फ इन्होंने वीडियोस को उठाया है और अपने YouTube चैनल पे अपलोड किया है। अगर दोस्तों आप भी ऐसा करोगे तो आपका YouTube चैनल बिल्कुल भी Monetize नहीं होगा, क्योंकि YouTube की जो नई पॉलिसीज है उसको आपको फॉलो करना पड़ेगा। अगर आपने फॉलो कर लिया तो आप किसी भी YouTube चैनल को Monetize करा सकते हैं, बट कैसे करा सकते हैं वो आपको अब समझना जरूरी है। स्क्रीन पे दोस्तों आप देख सकते हो लिखा है using clip for a creative review. इसका मतलब है कि आप अपने YouTube चैनल पे कोई भी वीडियोस का रिव्यू करना चाहते हैं, कोई क्रिटिकल कंडीशंस है, क्रिटिकल रिव्यू करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। साथ ही साथ लिखा है कि अगर आप किसी मूवीज का आप लेते हो और उसको आप रीराइटिंग करते हो, यानी कि डायलॉग को चेंज करते हो, वॉइस ओवर करते हो, तो डेफिनेटली आपका YouTube चैनल Monetize हो जाएगा। साथ ही साथ इन्होंने बोला है कि कोई स्पोर्ट्स की वीडियोस है और आप उस वीडियो को देख रहे हो, आप अपने कंप्यूटर के माध्यम से या फिर ऑडियो के माध्यम से आप उसमें कमेंट्री कर रहे हो या फिर आप उसमें एक्सप्लेन कर रहे हो, वॉइस ओवर कर रहे हो, तो आपका चैनल Monetize हो जाएगा। साथ ही साथ इन्होंने ये भी बोला है अगर आपकी वीडियोस रिएक्शन वीडियो है और आप ओरिजिनल वीडियो पे comment कर रहे हो, यानी कि आप ओरिजिनल वीडियो चला रहे हो और साथ ही साथ आप उस पर रिएक्शन दे रहे हो, तब भी आपका YouTube चैनल Monetize हो जाएगा। साथ ही साथ इन्होंने बोला है कि अगर आपकी कोई फुटेज है, एडिट फुटेज है और आपने खुद से वो एडिट की है, साथ ही साथ उसमें आपने कमेंट्री की है या फिर आपने स्टोरी लाइन डाली है, तो तब भी आपका YouTube चैनल Monetize हो जाएगा इजीली। एक बात इन्होंने बहुत अच्छे से बोली है, अगर आपके YouTube चैनल पे रिमिक्स कंटेंट है या वो शॉर्ट है और जहां पे ओरिजिनल कंटेंट है उसके लिए आपने हमारी लाइब्रेरी से कोई सॉन्ग लगाया, कोई म्यूजिक लगाया है और उसमें आपने ऑडियो या फिर वीडियो के कुछ सेगमेंट जो है ना अदर वीडियो के जोड़ के आपने की है, तो तब भी आपका YouTube चैनल Monetize हो जाएगा। इस लास्ट लाइन का मतलब ये है कि अगर आप किसी का भी शॉर्ट वीडियोस उठाते हो और उसमें आप चेंजेस करते हो और म्यूजिक लगाते हो इनकी लाइब्रेरी से और उसमें टैक्स भी लिखते हो, नीचे की तरफ सबटाइटल होता है ना, अगर आप ऐसा भी लिखते हो और अगर आपने उसमें कमेंट्री कर दी तो ज़्यादा बढ़िया है, तब भी आपका YouTube चैनल Monetize हो जाएगा। अगर आप इस तरह के चेंजेस करना पसंद करोगे तो आप किसी भी YouTube चैनल को Monetize कर सकते हैं। एक सिंपल सा ओवरऑल मैं आपको बता देता हूं, वीडियो आप कहीं से भी उठा के एडिट कर सकते हो और वीडियो एडिटिंग के दौरान अगर आप उसमें अपना वॉइस ओवर करते हैं यानी कि कमेंट्री करते हैं तो इसका मतलब है कंटेंट किसी और का है, बट आपने ऑडियो के माध्यम से अपनी वैल्यू को ऐड कर दिया है। YouTube इसको परमिशन देता है। सिंपल सी बात है, किसी भी वीडियो को जोड़ के, तोड़ के, मरोड़ के, एडिट करके आप अपनी वॉइस ओवर कर दीजिए, आप किसी भी YouTube चैनल को Monetize कर सकते हैं। बट जो चैनल मैंने आपको दिखाया है इसमें इसने कोई भी कमेंट्री नहीं करी, कोई भी वॉइस ओवर नहीं किया, इसी वजह से इनके चैनल पर reused content आ गया। अगर आप भी ये मिस्टेक करोगे तो आपके चैनल पे भी reused content आएगा। लास्ट में एक बात इंपॉर्टेंट है जो कि आपको बताना काफी जरूरी है। अगर आप पहली बार अप्लाई करते हैं और आपका YouTube चैनल पहली बार में ही रिजेक्ट हो जाता है तो आपको 30 डेज मिलते हैं और 30 डेज के बाद में आपने दोबारा से रीअप्लाई किया, उसी टाइम आपका YouTube चैनल दोबारा से रिजेक्ट हो गया तो अब आपको 90 डेज मिलेंगे, यानी कि पूरे तीन महीने। तो ये आपको काफी इंपॉर्टेंट मैंने अपडेट आपको बताई है। पहली बार अप्लाई करोगे रिजेक्ट हो गया तो 30 डेज मिलेंगे, दूसरी बार रिजेक्ट हो गया तो आपको 30 डेज मिलेंगे, और अगर दो बार रिजेक्ट होने के बाद में तीन बार अप्लाई करोगे तो आपको 90 डेज मिलेगा, जो कि आपको बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। इसी वजह से मैं बोलता हूं कि भाई वीडियो को आपको बड़े ध्यान से और अच्छे से समझना होता है, नहीं तो आपके YouTube चैनल पर अगर एक बार प्रॉब्लम आ गई तो उसको निकालने में काफ़ी टाइम लग जाता है और आपका टाइम भी वेस्ट होता है। उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर फिर भी आपको कोई दिक्कत है, परेशानी है या आपको कुछ पूछना है, comment सेक्शन में जाइए, आप comment करिए, मैं वहां से रिप्लाई देने की कोशिश करूंगा, या फिर आप हमारे इंस्टाग्राम पे आ सकते हैं, इंस्टाग्राम का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक टाटा बाय बाय, जय हिंद।